इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Silodom-D tablet is a combination of two medicines that work in different ways to treat men with an enlarged prostate gland. यह पेशाब करने में कठिनाई या अधिक बार शौचालय जाने की आवश्यकता जैसे लक्षणों से राहत दिलाने में मदद करता है। यह प्रोस्टेट कैंसर की रोकथाम के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता है। Silodom-D tablet is advised to take it in a dose and duration as per prescription. इसे भोजन के साथ लिया जा सकता है, लेकिन नियमित रूप से एक ही समय पर लेना चाहिए। दवा को बिना कुचले या चबाएं पूरा निगलें। आपको डॉक्टर से परामर्श किए बिना इस दवा का सेवन बंद नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे आपके लक्षण और भी बिगड़ सकते हैं। दवा के बेहतर असर के लिए इलाज का कोर्स पूरा किया जाना चाहिए। Some common side effects of this medicine are retrograde ejaculation, dizziness, diarrhea, orthostatic hypotension, headache, nasopharyngitis and nasal congestion. अगर आप किसी भी साइड इफेक्ट से परेशान हैं या वो ठीक नहीं हो रहे हैं तो बिना देरी किए अपने डॉक्टर से परामर्श करें। Simple lifestyle changes can help you manage your symptoms better. जैसे ही आपको इच्छा महसूस हो तभी पेशाब करने की कोशिश करें। हालांकि अपने ब्लैडर को खाली करने के लिए कभी भी जोर या बल न लगाएं। रात में सोने से या बाहर जाने से कुछ घंटे पहले आपको कैफीनेटेड पेय या शराब पीने से बचना चाहिए। अगर आप कोई अन्य दवा ले रहे हैं या किसी अन्य स्वास्थ्य स्थिति से पीड़ित हैं तो इलाज प्राप्त करने से पहले अपने डॉक्टर को इस बारे में सूचना दें। अगर आप मोतियाबिंद या ग्लूकोमा के कारण आंखों की सर्जरी कराने जा रहे हैं तो इस दवा के इस्तेमाल के बारे में अपने आंख के डॉक्टर को बताएं। लिवर या किडनी रोग वाले रोगियों को प्रिस्क्रिप्शन लेते समय सावधान रहना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के अनुसार उन्हें नियमित फॉलो अप प्राप्त करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।